दोस्तों स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों चलिए बिहार के तमाम बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। स्वास्थ्य मंत्रालय की राज्य से अपील, ब्लैक फंगस को घोषित करे महामारी। कोरोना महामारी की दूसरी लहर के बीच देश में ब्लैक फंगस के मामलों में लगातार उछाल देखने को मिल रहे हैं। दिल्ली, यूपी, राजस्थान और महाराष्ट्र समेत कई राज्यों में इसके मामले बढ़ रहे हैं। बढ़ते मामले को देखते हुए केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने राज्यों से महामारी रोग अधिनियम अठारह के तहत म्यूकर माइकोसिस को उल्लेखनीय बीमारी के रूप में वर्गीकृत करने का आग्रह किया है। तेज प्रताप ने विधायक फंड से कोविड कोष में दिए दो करोड़ रुपए, हसनपुर में इलाज के लिए जरूरी बंदोबस्त का दिया निर्देश। बिहार में कोरोना महामारी के इस दौर में लोगों की मदद के लिए लालू के बड़े लाल और हसनपुर विधानसभा सीट से विधायक तेज प्रताप यादव आगे आए हैं। उन्होंने अपने विधायक फंड से दो करोड़ रुपए संक्रमित लोगों के इलाज के बंदोबस्त के लिए बिहार सरकार द्वारा गठित कोविड कोष में आवंटित किया है। तेज प्रताप ने खुद इसकी जानकारी ट्विटर के माध्यम से दी है। तेज प्रताप ने ट्वीट करके लिखा कि आज अपने विधानसभा क्षेत्र हसनपुर में जीवन रक्षक स्वास्थ्य उपकरण खरीदने के लिए दो करोड़ रुपए आवंटित किया है। उन्होंने लिखा कि वित्तीय वर्ष 2021-22 में मुख्यमंत्री क्षेत्र विकास योजना के अंतर्गत विधायकों को आवंटित राशि में से दो करोड़ रुपए राज्य सरकार के निर्णय अनुसार स्वास्थ्य विभाग बिहार पटना द्वारा गठित कोविड कोष में आवंटित किया गया है। बड़ी खबर, तेजस्वी की नीतीश से मांग, पंचायत प्रतिनिधियों का कार्यकाल बढ़ाने पर विचार करे सरकार। जी हां, विपक्षी नेता तेजस्वी यादव ने ट्वीट करके कहा कि सरकार से मांग है कि कोरोना महामारी के आलोक में पंचायत चुनाव स्थगित होने के कारण आगामी चुनाव तक त्रिस्तरीय पंचायत प्रतिनिधियों का वैकल्पिक तौर पर कार्यकाल विस्तारित किया जाए, जिससे कि पंचायत स्तर पर कोरोना प्रबंधन के साथ साथ विकास कार्यों का बेहतर समन्वय के साथ क्रियान्वयन हो सके। नेता प्रतिपक्ष ने सरकार से कहा कि यदि पंचायत प्रतिनिधियों की जगह प्रशासनिक अधिकारी पंचायतों का जिम्मा संभालेंगे तो यह भ्रष्टाचार और तानाशाही बढ़ाएगा। उन्होंने कहा, पंचायत लोकतंत्र की बुनियादी इकाई है। अगर निर्वाचित पंचायत प्रतिनिधियों की जगह प्रशासनिक अधिकारी पंचायतों का जिम्मा संभालेंगे तो यह भ्रष्टाचार व तानाशाही बढ़ाएगा। साथ ही उन्होंने कहा कि अब गांव स्तर पर भी सरकारी अफसर फाइल देखने लगेंगे तो गरीबों की सुनवाई नहीं होगी। लोकतंत्र के लिए चुने हुए लोग जरूरी है। बड़ी खबर, बिहार में नौकरी के नाम पर ठगी, सात कैटेगरी में चार हजार पदों के लिए शुल्क के साथ मांगा जा रहा है ऑनलाइन आवेदन। राज्य स्वास्थ्य समिति के नाम पर ठगों ने सात कैटेगरी में स्वास्थ्य कर्मियों के करीब चार हजार पदों पर नियुक्ति का फर्जी विज्ञापन निकाल दिया है। साथ ही पंद्रह मई से शुल्क के साथ ऑनलाइन आवेदन मंगवाना भी शुरू कर दिया है। अंतिम तिथि उनतीस मई तक रखा गया है। इसके लिए सामान्य वर्ग के पुरुष आवेदक से सात सौ रुपये और महिला से साढ़े तीन सौ रुपये आवेदन शुल्क मांगे जा रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह वेबसाइट राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार की वेबसाइट के जैसे ही दिखती है। ठगों ने इसका नाम state health society Bihar dot com रखा है। राज्य स्वास्थ्य समिति बिहार ने इस विज्ञापन को फर्जी बताते हुए इससे लोगों को सावधान रहने की अपील की है। इस पर संज्ञान लेते हुए स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने एफआईआर कर ठगों पर कार्रवाई करने की बात कही है। बिहार में जून के पहले सप्ताह तक बढ़ सकता है लॉकडाउन, दो दिनों में हो जाएगा फैसला। बिहार में कोरोना के कहर को रोकने के लिए राज्य सरकार लॉकडाउन को आगे बढ़ा सकती है। सरकारी सूत्रों से ऐसी खबर मिल रही है कि अगले दो दिन के भीतर सरकार इस पर फैसला ले सकती है। सूबे में जून के पहले सप्ताह तक लॉकडाउन लागू किए जाने की संभावना है। राज्य सरकार के एक वरीय अधिकारी ने मीडिया को बताया कि लॉकडाउन को आगे बढ़ाने की पूरी संभावना है। सूबे में पाँच मई से लॉकडाउन लगाया गया है। पहले 15 मई तक लॉकडाउन का ऐलान किया गया था और फिर उसे 25 मई तक बढ़ाया गया। सरकारी अधिकारी ने बताया कि लॉकडाउन लगाने के बाद राज्य भर में कोरोना के संक्रमण में काफी गिरावट आई है। 15 मई को बिहार में कोरोना मरीजों की संख्या अठहत्तर सौ के करीब था, जो कि अब लगभग बावन सौ के आसपास पहुंच गया है। बड़ी खबर, राज्य में 12 जोड़े स्पेशल ट्रेनों का परिचालन रद्द, यात्रियों की कमी से थमा ट्रेनों का पहिया। चार दिन की जगह अब एक दिन चलेगी भुवनेश्वर राजधानी स्पेशल ट्रेन। जी हाँ, कोरोना वायरस के कहर और बिहार में लॉकडाउन की वजह से रेलवे को ट्रेनों में यात्री नहीं मिल रहे हैं। शुक्रवार को नोटिफिकेशन जारी कर पूर्व मध्य रेलवे ने एक साथ बारह जोड़ी स्पेशल ट्रेन को अगले आदेश तक रद्द कर दिया है। उनके परिचालन पर पूरी तरह से ब्रेक लगा दिया है। कही हुआ यह आदेश तेईस मई यानी रविवार के दिन से लागू हो जाएगा। आपको बता दें कि बिहार में जो ट्रेनें रद्द हुई है उनमें Muzaffarpur Howrah express special train, Dhanbad Gaya express special train, Jaynagar Bhagalpur express special train. इसके अलावा राज्य में पैसेंजर ट्रेनों को भी रद्द किया गया है, जिसमें Samastipur Katihar MEMU passenger train, Katihar Samastipur MEMU passenger special train, Sonpur Chhapra MEMU passenger special train, Sonpur Pandaveri DEMU passenger special train. इसके अलावा Patna Saharsa MEMU passenger, Patna Darbhanga MEMU passenger और दरभंगा पटना मेमू पैसेंजर को रद्द किया गया है। इसके अलावा भुवनेश्वर और नई दिल्ली के बीच सप्ताह में चार दिन चलने वाले भुवनेश्वर नई दिल्ली एक्सप्रेस स्पेशल ट्रेन का परिचालन तत्काल प्रभाव से सप्ताह में चार दिन के बदले एक दिन ही चलेगी। खबर, पटना वीमेंस कॉलेज की छात्राओं ने बनाया सेफ्टी ब्रेसलेट। इस नई खोज को देश में मिली पहचान, महिलाओं की सुरक्षा को लेकर कारगर साबित होगा। जी हाँ, महिलाओं की सेफ्टी को लेकर पटना वीमेंस कॉलेज की छात्राओं ने एक ऐसा ब्रेसलेट बनाया है जो उनकी हमेशा मदद करेगा। पटना वीमेंस कॉलेज के बीसीए के पांच छात्राओं ने इसे ईजाद किया है। इस ब्रेसलेट का नाम सेपलेट रखा गया है। छात्राओं के इस इनोवेशन को अब नेशनल लेवल पर पहचान मिल गई है। Ministry of education innovation cell A I द्वारा आयोजित नेशनल इनोवेशन कॉन्टेस्ट में छात्राओं फाइनलिस्ट बनी है। बिहार की यह एकमात्र टीम है जिसने इस कंपटीशन में भाग लिया है। अब इन छात्राओं को 10 लाख रुपए तक की फंडिंग मिलेगी। तैयार प्रोजेक्ट को बिजनेस मॉडल के रूप में विकसित कर इसे मार्केट में उतारने के लिए इन छात्राओं को ट्रेनिंग भी दी जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पटना वीमेंस कॉलेज की पांच छात्राओं ने जो ब्रेसलेट तैयार किया है उसका नाम सेफलेट रखा गया है। महिलाओं के साथ यदि दुर्व्यवहार या छेड़खानी जैसी घटना या फिर कोई संकट आता है, उस वक्त यदि उनके हाथों में यह ब्रेसलेट लगा हो तो सिर्फ एक टच से यह अलार्म बजाएगा जो एक किलोमीटर के एरिया में सुनाई देगा। इतना ही नहीं, उस एक टच के साथ रजिस्टर्ड नंबर पर एक मैसेज भी चला जाएगा। मैसेज मिलते ही जीपीएस ट्रैकर और गूगल मैप के जरिए लोकेशन ट्रैक कर ब्रेसलेट पहनी महिला के पास पहुंच जा सकता है और उनकी सुरक्षा की जा सकती है। यह सेपलेट महिलाओं और छात्राओं की सुरक्षा के लिए बेहद कारगर साबित होगा। मार्केट में यह हजार से पंद्रह सौ रुपये में उपलब्ध होगा। बड़ी खबर, मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट, दो दिन तक आसमान में छाए रहेंगे बादल, राज्य भर में बारिश के आसार। जी हाँ, पटना के मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है, दो दिनों तक आसमान में बादल छाए रहेंगे, राज्य भर में कई स्थानों पर हल्की व मध्यम बारिश की संभावना जताई गई है। दो दिनों के बाद हवा के रुख में परिवर्तन होगा, जिससे हालात सामान्य होंगे, जिससे तापमान भी वृद्धि हो सकती है। अगले बड़े खबर, छात्रों के लिए सीबीएसई ने शुरू किया कॉल सेंटर, शिक्षकों को भी मिलेगी मदद, जाने किन नंबर पर फोन करके ले सकेंगे हेल्प। जी हाँ, परीक्षा और रिजल्ट के तनाव से जूझ रहे छात्रों के लिए सीबीएसई ने केंद्रीय कॉल सेंटर शुरू किया है। यह कॉल सेंटर आईवीआरएस सिस्टम के तहत चलेगा। छात्र के साथ यहाँ शिक्षक और अभिभावक भी फोन कर सकते हैं। केंद्रीय कॉल सेंटर के अलावा सीबीएसई ने क्षेत्र के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी किए हैं। पटना रीजन के लिए भी सीबीएसई ने अलग से नंबर जारी किया है। आपको बता दें कि पटना रीजन के लिए zero six one two double two nine five zero four eight number जारी किया गया है। वहीं centralise number nine three double one four one seven five six four जारी किया गया है। और अंत की बड़ी खबर, इग्नू ने बढ़ाई परीक्षा की फीस, स्टूडेंट को अब प्रति कोर्स डेढ़ सौ के बदले दो सौ रुपये लगेगा। जून 2021 सेमेस्टर के लिए परीक्षा फॉर्म 15 जून तक भरे। जी हाँ, इग्नू ने कई सालों के बाद परीक्षा शुल्क बढ़ाते हुए पचास रुपये की वृद्धि की है। जून 2021 की सेमेस्टर परीक्षा के लिए परीक्षार्थी को सैद्धांतिक और प्रायोगिक परीक्षा शुल्क मद में प्रति कोर्स डेढ़ सौ रुपये के स्थान पर दो सौ रुपये लगेंगे। रीजनल सेंटर सहरसा के समन्वय प्रोफेसर गौरीकांत झा ने बताया कि परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि भी जारी है। विद्यार्थी वेबसाइट पर जाकर बिना विलंब शुल्क के साथ 15 जून 2021 तक अपना परीक्षा फॉर्म ऑनलाइन जमा कर सकते हैं।